नमस्कार, TheNagari News की खास पेशकश चुनावी नगरी में आपका स्वागत है। मैं हूं ललित वर्मा। राजस्थान में होने वाले सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव को लेकर उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। सातों सीटों पर अगर देखा जाए तो सीधी टक्कर भाजपा और congress की नजर आ रही है, लेकिन कुछ हद तक निर्दलीय और तीसरा मोर्चा भी कहीं ना कहीं दोनों ही प्रमुख पार्टियों को टक्कर देता हुआ नजर आ रहा है। चुनावी नगरी की इस खास पेशकश में शुरुआत करेंगे उस सीट से जो सीट गुरु चेले या फिर यूं कहें कि एक परिवार की बापोती बन चुकी सीट की यहां हम बात करेंगे। जी हां, समझ तो आप गए ही होंगे कि हम बात कर रहे हैं खींवसर सीट। खींवसर सीट से विधानसभा चुनाव में hanumanbeniwal ने जीत दर्ज की थी और उसके बाद गठबंधन के सहारे वह लोकसभा में पहुंचे। अब यह सीट खाली हो चुकी है, इस सीट पर उपचुनाव होने हैं। तेरह नवंबर को मतदान होगा, लेकिन इस सीट के क्या चुनावी समीकरण है, कौन सा प्रत्याशी यहां पर भारी पड़ता हुआ नजर आएगा, कुछ इस समीकरण पे बात करते हैं। सबसे पहले चलते हैं 2023 में जो विधानसभा चुनाव हुए थे, इसमें hanumanbeniwal ने जीत हासिल की थी, लेकिन ये जीत इतनी बड़ी नहीं थी कि वह hanumanbeniwal को खींवसर में दबदबे को बनाए रखती। रेवतराम डांगा जो hanumanbeniwal के चेले के रूप में जाने जाते हैं, लंबे समय तक आरएलपी में एक कार्यकर्ता के रूप में काम करने के बाद विधानसभा चुनाव से ठीक पहले रेवतराम डांगा ने अपने तेवर दिखाए, विद्रोह के स्वर बुलंद किए और जा पहुंचे भाजपा की गोदी में। भाजपा ने उनको टिकट दिया और गुरु और चेले के बीच में कड़ी टक्कर देखने को मिली। हालांकि रेवतराम डांगा बहुत कम मार्जिन से महज दो हजार उनसठ वोटों के अंतर से हारे, लेकिन कहीं ना कहीं खींवसर की जनता ने बता दिया था कि खींवसर की जनता किसी एक परिवार को वोट नहीं देगी, क्योंकि इससे पहले के चुनावों की अगर बात की जाए 2018 के चुनावों की, तो 2018 के चुनावों में भी पहले hanumanbeniwal ने विधायक का चुनाव लड़ा, जीत हासिल की और 2019 में भाजपा से गठबंधन करते हुए वह लोकसभा में जाकर बैठ गए और वहां से अपने भाई को चुनाव लड़वाया और उनको विधायक बनाया। तो वही 2018 में और 19 में जो तस्वीर नजर आई थी, वही तस्वीर 2023 और 24 में नजर आई। hanumanbeniwal ने फिर से सांसद का चुनाव लड़ा, लोकसभा में पहुंचे और टिकट अब अपनी पत्नी कनिका बेनीवाल को दे दी।
ऐसे में गठबंधन नहीं होने के चलते hanumanbeniwal की मुश्किलें थोड़ी बढ़ती हुई नजर आ सकती हैं। hanumanbeniwal ने पहले चेतावनी दी थी कि यदि गठबंधन नहीं होता है तो वह सभी सातों सीटों पर अपना प्रत्याशी उतारेंगे। ये कहीं ना कहीं congress को डराने की एक साजिश नजर आई थी, लेकिन congress के पीसीसी चीफ govindsinghdotasara ने साफ कर दिया था कि congress बिना गठबंधन के ही सातों सीटों पर चुनाव लड़ेगी। हालांकि hanumanbeniwal की धमकी काम नहीं आई, congress ने सातों सीटों पर अपना प्रत्याशी उतारा और hanumanbeniwal, जिनको ये लग रहा था कि कनिका बेनीवाल के सामने congress अपना प्रत्याशी नहीं उतारेगी, लेकिन उनकी गलतफहमी भी congress ने दूर की और रतन चौधरी को अपना प्रत्याशी बनाया। अब देखिए, समीकरण जो खींवसर सीट के हैं वो काफी रोमांचक हैं, क्योंकि खींवसर वो सीट है जिसके मुकाबले को काफी नजदीकी से राजनीतिक पंडित देख रहे हैं। ज्योति मिर्धा, जिनको hanumanbeniwal का कट्टर दुश्मन माना जाता है, वो मैदान में डटी हुई हैं। हालांकि लोकसभा चुनाव में ज्योति मिर्धा को hanumanbeniwal से हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन ये हार भी इतनी बड़ी नहीं थी कि hanumanbeniwal उससे खुश नजर आए। ऐसे में अब रतन चौधरी, hanumanbeniwal और रेवतराम डांगा, मुकाबला इन तीनों के बीच में देखा जा रहा है। कनिका बेनीवाल hanumanbeniwal के एक मोहरे के रूप में नजर आ रही है। आने वाले समय में 13 नवंबर को चुनाव होने जा रहे हैं। रेवतराम डांगा, जिन्होंने विद्रोह के स्वर बुलंद करते हुए भाजपा से चुनाव लड़ा और महज 2000 वोटों के अंतर से हार का सामना करना पड़ा। रतन चौधरी, जो congress की प्रत्याशी हैं, कनिका बेनीवाल के सामने रतन चौधरी की टक्कर मानी जा रही है, लेकिन रेवतराम डांगा भी रेस में पीछे नहीं है, वह भी रेस में आगे बने हुए हैं। ऐसे में अब देखना होगा कि खींवसर की जनता, जो लगातार आरएलपी और बेनीवाल परिवार से अब नाराज नजर आ रही है, वह इस बार उपचुनाव में किसको अपना सिरमौर बनाएगी। आप देखते रहिए TheNagari News की खास पेशकश चुनावी नगरी, क्योंकि अगले एपिसोड में 6 सीटों का समीकरण भी हम आपको बताएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।